जय श्री राम मित्रों। आज सुबह जब मैं न्यूज़ देख रहा था तो एक बहुत ही टुच्चे से नेता ने एक बयान दिया कि रामायण काल्पनिक है, मैं भगवान राम को नहीं मानता। आप भगवान राम को ना माने, ये आपका अपना वैयक्तिक, आपका अपना विषय है, परंतु आप ये कैसे कह सकते हैं कि रामायण काल्पनिक है, राम काल्पनिक है? किसने आपको ये अधिकार दिया कि आप हमारी धर्म पर, हमारी आस्था पर, हमारे विश्वास पर, हमारी मान्यताओं पर और हमारी संस्कृति पर प्रश्न उठाएँ? यदि आपके ये निजी विचार हैं तो आपको इनको अपने तक ही सीमित रखना चाहिए। क्या है राम और क्या है रामायण, ये समझने के लिए, ये जानने के लिए बहुत बड़ा हृदय चाहिए, बहुत बड़ा मस्तिष्क चाहिए और एक ऐसा आचरण चाहिए जो आपको राम को समझने की शक्ति प्रदान कर सके। राम, भगवान राम भारत के प्राण हैं। भगवान राम जनमानस के प्रेरणा स्रोत हैं। राम, राम को जानना और समझना इतना कठिन भी नहीं है, परंतु इतना सरल भी नहीं है। राम एक आज्ञाकारी पुत्र हैं जो अपने पिता के वचनों के लिए अपना सर्वस्व न्यौछावर कर देते हैं। राम एक पत्नी व्रता पति हैं जो माता सीता के लिए रावण जैसे त्रिलोक विजयी से युद्ध करने से भी पीछे नहीं हटते हैं। राम मित्रों के मित्र हैं, फिर चाहे वो मित्र सुग्रीव हो या वो मित्र विभीषण हो या वो मित्र निषाद राज गुह हो, सभी को राम ने अपने हृदय में स्थान दिया। राम प्रजावत्सल हैं, जिन्होंने कभी भी अपनी प्रजा के कष्ट को अपने से अलग नहीं समझा। राम एक ऐसे भाई हैं जिनके हृदय में अपने छोटे भाइयों के लिए अगाध प्रेम है।
कैसे कोई राम पर प्रश्न उठा सकता है? राम राम इस भारतवर्ष के इस कण कण में, हर व्यक्ति की सोच में राम ही राम है। और कोई भी ऐरा गैरा व्यक्ति, कोई भी छुटभैया नेता, कोई भी हमारी इस धार्मिक आस्था पर, हमारे धर्म पर, हमारे विश्वास पर, हमारे विचार पर प्रश्न उठा देता है। क्या आप में ऐसे साहस है कि किसी दूसरे धर्म, किसी दूसरे संप्रदाय पर आप ऐसे प्रश्न उठा दें? यदि आप प्रश्न उठाते हैं तो देखिए क्या हश्र होता है। याद कर लिए शार्ली अब्दो को, याद करिए कमलेश तिवारी को। तो किसने आपको साहस दिया? एक पार्टी वो बोलती है राम काल्पनिक है, रामायण काल्पनिक है, राम सेतु काल्पनिक है। उनके बड़े बड़े वकील कोर्ट में जाकर के ऐसा हलफनामा देते हैं। पर देखिए क्या हश्र हुआ उनका। आज वो स्वयं अपने पतन की तरफ अग्रसर हैं और इस संसार में हास्य का पात्र हैं। देखिए क्या दुर्गति हुई हुई है उनकी। राम के अस्तित्व पर प्रश्न उठाने वालों का स्वयं अपना अस्तित्व आज संकट में है। इसलिए राम को समझने के लिए, रामायण को समझने के लिए आप में समझ होनी चाहिए, क्योंकि गोस्वामी जी ने लिखा है, जाकी रही भावना जैसी, प्रभु मूरत देखी तिन जैसी। इसलिए हमें राम पर, भगवान राम पर, जो मर्यादा पुरुषोत्तम है, ऐसे राम पर गर्व है, विश्वास है, आस्था है। और मेरी हर एक व्यक्ति से एक विनम्र निवेदन है कि राम पर प्रश्न ना उठाइए, क्योंकि राम पर यदि आप प्रश्न उठाते हैं तो यह भारतवर्ष के ऊपर प्रश्न है। मेरी यही आपसे प्रार्थना है और यही आपसे विनती है। जय श्री राम।